नमस्कार साथियों हमारी चैनल पी जो है पैट बैट चालू हो गया है तो जो लोग लेना चाहते हैं फटा फट उसको जॉइन कर लीजिए और आज हम आप लोगों को आयुरबेद के द्रब बिगुण बिज्ञान से संबंधित जो है कुछ आईशी प्रस्नों को हल कराने की क पूशिश करूँगा जिसमें मिलते जुलते कुछ नाम आपको एक्जाम में बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं जिससे आपका नंबर जो है कम हो जाता है गलत कर देते हैं आप उस नाम को सुने ही नहीं रहते हैं तो इसलिए आप लोग जो है इसको ध्यान से पढ़ ले तिल पंड़ी बोला जाता है दूसरा देखेंगे मधुक तो मधुक माने होता है मुलेठी और चोटाओ की मात्रा मधुक लिखा है तो मुलेठी होगा और बढ़ाओ की मात्रा है मधुक मधूग तो महूआ हो जाएगा, इसको ध्यान रखेंगे जहान मधूग लिखा होगा बढ़ाओं की मातरा होगा उसे महूआ समझेंगे आप लोग तीसरा देखेंगे इसमें लिखा है तरुषका, तरुषका यानि की परशीक यावनी इसे परशीक याउनी के नाम से भी जाना जाता है अरुशकर देखेंगे तो इसे भल्लान तक बोला जाता है और करासकर बोलेंगे तो ये कपीलू होता है जो था देखेंगे इसमें लिया है परूशक फलासा होगा पर तरूशक अरूशक जो है सिलारस होगा पाचवा दिया है अगनी मुख को भलान तक बोला जाता है अगनी मुखी को कालिहारी बोला जाता है और तीसरा देखेंगे नलद तो उसीर बोलते हैं नलदा जो लिख्या होगा तो जठा मासी होगा धात्री फल अमलकी को बोला जाता है और धात्री पत्र जाएगा तो तालीश समझेंगे प्लंकस तो गुगलू संगे यह प्लंकसा जो लिखा रहेगा तो गोछरू समझेंगे कुछ टगना नाम बोला जाएगा कुछ टगन बोला जाएगा तो खादिर को समझेंगे ठगनी ल लिखे रहेगा तो तुवरक होगा अमरित लिखा है तो अमरित का वसनाब होगा और अमरिता लिखा रहेगा ताकि मात्रा आजाएगा तो गुर्ची हो जाएगा तापरा की मात्रा आजा गुर्ची हो जाएगा तीसरा देखेंगे इसमें लिखा है पिंड फल तो पिंड फल म लिखा रहे होगा तो इस छ्वाकू होगा बारा देखेंगे बारा नंबर पर माता यानि की हरित की अब भिशक माता वी वासा को बोला जाता है अब भिशक प्रिया जो है गुरुची होती है तो तीनों में confusion होता है, लोग confusion हो जाते हैं, बहुत जरूरी है याद कर लीजिएगा 20 सुबह सज्या जो है, सुठी को बोला जाता है तीहा सत्रु लिखा रहेगा, तो सरपुखा समझेंगे प्लिहगन लिखा रहेगा, तो रोहितक समझेंगे और मतूल लिखा रहेगा, तो धतूरा समझेंगे बालक लिखा रहेगा, तो दबाला समझेंगे रुधीर रिखा रहेगा, तो केशर को समझेंगे और बीसवा दिखेंगे, तोय वल्ली, शरीबा होता है योजना वल्ली, मंजिष्टा होता है शोम वल्ली बाकुची ब्रह्मी अम्रिता सुदर्शन को बोला जाता है और कपोत वल्ली एला को बोला जाता है अम्रित वल्ली गुरुची को बोला जाता है देव कुसुम लिखा रहेगा तो लवंग को समझेंगे देव दुंधी लिखा रहेगा तुलशी होगा देव असपर्स यावस को समझेंगे, देवसपर्सा, धान्यवासा को समझेंगे, साहदेवा, महाबला को समझेंगे, साहदेवी लिखा लेगा, तो साहदेई हो जाएगा, महापत लिखा रहेगा, तो मानकंद हो जाएगा, और महामूल लिखा रहेगा, तो पाताल गारुणी होगा महा फला लिखा रहेगा तो जम्बू होगा महा वक्कल लिखा रहेगा तो कंट फल होगा